हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एस चांद पब्लिकेशन के ऑफिशियल YouTube चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आप सभी के लिए लॉजिकल रीजनिंग की एक बहुत ही शानदार सीरीज, जहां पे किताब का नाम है verbal and non verbal reasoning. दोस्तों लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत ज्यादा तकलीफ देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन को देख के समझ नहीं आता है कि कौन सी अप्रोच लगाई जाए, कैसे उस क्वेश्चन को देखा जाए। तो आज जो हम लेके आए चैप्टर दोस्तों वो है दोस्तों थीम डिटेक्शन। बहुत बेसिक एक छोटा सा एक पैसेज आएगा और उस पैसेज की थीम क्या है वो हमें समझनी है। बस अगर थीम समझ में आ जाएगी तो काम समझ आ जाएगा। बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत बेसिक चैप्टर है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है दोस्तों, क्योंकि एग्जाम में इसके questions मिलते हैं, एम बी ए के एग्जाम्स में और आमतौर पे BankingExam में। तो दोस्तों सीधा लिए चलते हैं चैप्टर पे। चैप्टर में जो पैसेजेस आएंगे उसका मैं सीधा आपको एक्सरसाइज के questions पे लिए चलता हूं, कैसे उस क्वेश्चन को देखना है और ऑप्शन को एलिमिनेट कैसे करना है, क्योंकि दोस्तों यहां पे सबसे बेस्ट तरीका रहेगा जो चार या पांच ऑप्शंस आपको मिले उन्हें एलिमिनेट करते चले। कोई ना कोई बात आपको स्टेटमेंट में, सेंटेंस में लगेगी जो आपको लग रही है काम की नहीं है, और एलिमिनेशन होती चली जाएगी। तो लिए चलते हैं दोस्तों पहले पैसेज पे। एक्सरसाइज है हमारी सेवन, और एक्सरसाइज सेवन के दोस्तों पहले दो पैसेजेस यहां पे हैं। हम आराम से एक एक पैसेज को करते चले जाएंगे, पैसेज करेंगे और साथ में ऑप्शंस को देखेंगे। तो लिए चलते हैं, पहला पैसेज क्या कह रहा है उसको पढ़ लेते हैं। The virtue of art does not allow the work to be interfered with or immediately ruled by anything other than itself. ये कह रहा है कि जो आर्ट होता है ना, ये कहना चाह रहा है कि वो किसी को अलाउ ही नहीं करता कि कोई दूसरी चीज मतलब इंटरफियर कर सके या फिर कोई और दूसरा इसको रूल कर सके। It insist that, कि ये इस बात पे जोर डालता है, it alone shall touch the work in order to bring it into being. बहुत सिंपल सी बात ये कह रहा है कि भैया ये इस बात पे जोर देता है कि वह स्वयं, वह खुद ही, वह अकेला ही shall touch the work in order to bring into being, वह इसको टच करेगा और ये अपने अस्तित्व में आ जाएगा, ये अपने काम करने लग जाएगा। Art requires that nothing shall attain the work except through art itself. Art तो यही चाहता है कि कोई चीज इस कार्य को नहीं अटेन कर सकती है बाय आर्ट इटसेल्फ, ये सिर्फ आर्ट स्वयं आर्ट को कर सकती है, ये कहना चाह रहा है। अब देखते हैं दोस्तों इसका स्टेटमेंट के बाद कौन सी बात इसको सपोर्ट कर रही है, यानी इस, इस पूरे पैसेज का थीम क्या है।
पैसेज का जिस्ट इतनी सी बात कह रहा है कि आर्ट को और दूसरी कोई चीज इंटरफेयर कर नहीं सकती, आर्ट आर्ट को ही इंटरफेयर कर सकती है, आर्ट आर्ट को ही अपने आप में आगे लेके जा सकती है। देखें दोस्तों, art is governed by external rules and condition. उल्टी बात कह रहा है, एक्सटर्नल रूल और कंडीशन पे तो फर्क ही नहीं पड़ता है। Art is for the sake of art and life. Art art और लाइफ के लिए नहीं बॉस, आर्ट तो केवल आर्ट के लिए है। Art is for the sake of art alone. भाई ये पूरा पैसेज ही इतनी सी बात कह रहा है, आर्ट तो आर्ट के लिए है, बस काम खत्म। यही तो इसकी थीम है पूरे पैसेज की। सी डेफिनेटली राइट है और बाकी डी और ई आप देख सकते हैं आर्टिस्ट से शुरू हो रहे हैं। आर्टिस्ट रियलाइजेज his dreams, तो कहां से ड्रीम की तो बात ही नहीं आई। Artist should use his art for the sake of society, अब पूरे समाज की बात कहां से आ गई। तो आपने देखा, हो सकता है पैसेज थोड़ा सा टफ लैंग्वेज में आपके लिए लिखा हुआ हो सकता है, बट स्टिल बेसिक जो उसकी थीम है वो समझ में आनी चाहिए। हम एक काम करते हैं दोस्तों, एक और क्वेश्चन लेते हैं, शायद उससे और अच्छे से क्लियर हो जाए। Though the waste of time और the expenditure on the fashions is very large, ये कहना चाह रहा है कि भैया समय बहुत ज्यादा बर्बाद हो रहा है और एक्सपेंडिचर ऑन फैशन, फैशन पे जो खर्चा है वो भी बहुत ज्यादा है। Yet fashions have come to stay, लेकिन फैशंस रुकती है, वो चलती है। They will not go, वो चली नहीं जाएगी। कम what में कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, फैशंस अगर आएंगी तो रुकेंगी जरूर, चलेंगी जरूर। However what is now required, लेकिन अभी जरूरत क्या है? Strong effort should be made to displace the excessive craze for fashion from the minds of these youngsters. बस चाहिए क्या, जो एक्सेसिव क्रेज है ना किसी चीज के पीछे, जो अत्यधिक क्रेज है फैशन के लिए, वो छूटना चाहिए, वो माइंड से निकालना है। ये पैशन, ये पैसेज कह रहा है। अब पैसेज को और अच्छे से समझते हैं कि पैसेज की थीम क्या है। Fashion is the need of the day, fashion आज की जरूरत है। जरूरत की तो कहीं बात ऐसी लगी नहीं हमें। सेकंड कह रहा था excessive craze of fashion is detrimental to the one's personality. Excessive craze जो फैशन का है वो उस आदमी की पर्सनैलिटी पे बुरा प्रभाव डालता है। पैसेज में बहुत क्लियरली तो नहीं कह रखा है, अभी सिर्फ ये कह रहा है कि पैसेज मतलब हमें यंग माइंड के दिमाग से इसे बाहर निकालना है, बुरा प्रभाव डालता है, इसके बारे में पैसेज में तो नहीं दे रखा। थर्ड कह रहा है the hoard for fashion should be done away with so as not to let down the constructive development. Fashion का जो इस तरह का होड़ है ना, वो इस प्रकार से काम हो जाना चाहिए, इस तरह से हो जाना चाहिए कि इससे कंस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट ना रुके, यानी कि पैसेज कहीं भी किसी के बीच में बाधा ना बने। तो दोस्तों एक्चुअली पैसेज यही कह रहा है, हम ये कह रहे हैं कि फैशन आएगा, फैशन रुकेगा, फैशन सब कुछ करेगा, लेकिन हमें जो एक्सेसिव क्रेज है ये इससे हटाना पड़ेगा। That means उसका कंस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट, जो आगे बढ़ने का डेवलपमेंट है, वो रुके ना।
चौथा कह रहा है work and other activities should be valued more than, नहीं, वर्क एंड अदर एक्टिविटीज की तो बात ही नहीं कर रही है, फैक्शन के ये। तो जो पूरी बात इसमें आ रही है, बी बहुत नजदीक है लेकिन सी सबसे सिंपल आंसर है, स्ट्रेट फॉरवर्ड। पूरी थीम इसी बात पे कह रही है कि हमारा इंपैक्ट जो है ये दूसरी चीज पे ना डाले, इसलिए जो एक्सेसिव क्रेज है वो हमें निकालना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक और पैसेज की बात करते हैं। पैसेज नंबर नाइन क्या कह रहा है जरा उसे देखेंगे हम। देखिए दोस्तों पहले पैसेज को पढ़ते हैं। Exports and imports a swelling favourable balance of trade. ये कहना चाह रहा है कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट्स है ना, a swelling favourable balance of trade, swelling यानी बढ़ता हुआ, फूलता हुआ, फेवरेबल बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस ऑफ ट्रेड होना चाहिए, यानी जितना एक्सपोर्ट जा रहा है उतना इंपोर्ट आए, बैलेंस बना रहना चाहिए। Investment and bank balances are not an index or a balance sheet of national prosperity. ये जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है, ये बढ़ता हुआ फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है, ये जो इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, ये बैंक बैलेंस की बात हो रही है, ये इंडेक्स नहीं है, ये बैलेंस शीट नहीं है नेशनल प्रॉस्पेरिटी की। भारत आगे बढ़ रहा है, प्रॉस्पर कर रहा है, उसकी ये बैलेंस शीट नहीं है, मतलब उससे पता नहीं चलेगा कि भारत कैसे आगे बढ़ रहा है, प्रॉस्पर कर रहा है। ये स्टेटमेंट कह रहा है। Till the beginning of Second World War, Second World War से पहले English exports were noticeably greater than what they are today. उस समय जो है ना इंग्लिश का ट्रेड या इंग्लिश का एक्सपोर्ट जो है आज से कई अत्यधिक ज्यादा था, आगे था। And yet England has greater national prosperity today than it had ever had. ये कहना चाह रहा है कि हो सकता है उस समय एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा था, लेकिन जो आज नेशनल प्रॉस्पेरिटी उस देश की है, मतलब प्रॉस्पेरिटी का मतलब समृद्धि, उन्नति, प्रगति जो आगे की तरफ लेके जाती है, तो जो राष्ट्रीय प्रगति आज है वो उस समय से कहीं अधिक है। Because the income of average Englishman working as field and factory laborers, clerks, policemen, petty shopkeepers and shop assistants, domestic workers and other low paid workers has gone up. इतने सारे लोगों का जो इनकम है वो बढ़ गया। कितने लोगों की बात कर रहा है कि भैया इनकम एक एवरेज इंग्लिशमैन जो आम आदमी है, अंग्रेज अंग्रेज है, जो फील्ड पे काम कर रहा है, फैक्ट्री में काम कर रहा है, मजदूर है, क्लर्क है, पुलिस वाला है, छोटे छोटे शॉपकीपर्स हैं, शॉप असिस्टेंट्स हैं, डोमेस्टिक घरेलू जो काम करते हैं वो हैं, जो भी ये लो पेड वर्कर्स हैं, इनकी इनकम बढ़ गई है। इस ये ये कहना चाह रहा है कि जो नेशनल प्रॉस्पेरिटी वो बढ़ गई है। पूरी थीम आपको समझ आ गई, पैसेज बहुत टफ नहीं कह सकते हम। Country's economic standard can be best adjudged by per capita income. दोस्तों ये मुझे लगता है थीम के बहुत नजदीक है। भाई पूरी बात ये तो कह रहा है नेशनल प्रॉस्पेरिटी जो पर कैपिटा इनकम पे है, इंसान की जो इनकम है, एवरेज इंसान की जो इनकम है, वही सब कुछ है। तो पहला तो मैं मानता हूं थीम के नजदीक है, बाकी तीनों पढ़ लेते हैं, शायद अपने आप वो एलिमिनेट हो जाएं।
A country's balance of trade is the main criteria, काम खत्म हो गया। वो तो कह रहा है नहीं है, ये कह रहा है मेन क्राइटेरिया है, अपने आप से डिसमिस हो गया मेरे भाई। A nation's economic strength strengthens with the increase in exports, export बढ़ता है तो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ बढ़ती है, ये भी कटाक्ष है, उल्टा है, रॉन्ग कह रहा है, हम तो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है। आखिरी कह रहा है English trade was continually increased since the Second World War, ये धीरे धीरे बढ़ा है, किसी तरह की कोई बात इसमें कही नहीं गई है, तो ये भी गलत है। अल्टीमेटली जो पहला था वही सही थीम था कि अगर जैसा पर कैपिटा इनकम होगा वैसा नेशनल प्रोस्पेरिटी होगा। चलिए नाइन्थ तो बहुत आसान हो गया, अच्छे समझ में भी आ गया। टेंथ की बात करते हैं। चलिए आप लोगों के टेंथ में क्या है। Throughout the ages the businessman has helped build civilizations, great cities. Throughout the ages यानी शुरू से लेके अंत तक, हर युग में यानी युगों युगों तक ऐसा होता है, जो बिजनेसमैन है, जो व्यापारी वर्ग है, has helped build civilizations, great cities, जो सभ्यता की जो बड़ी सिटीज हैं उनको बिल्ड करने में हेल्प करी है। प्रोवाइडेड साथ में क्या, people with luxuries and artist with patronage and lift his fellow citizens to understand the standard of living. उन्होंने इनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाया है। किन्होंने? पीपल विद लग्जरीज, जो लोग लग्जरीज वाले हैं, जो लोग लग्जरीज के साथ जीते हैं, आर्टिस्ट जिनके पैटर्नेज है, बहुत पुराना पुराना उनका एक एक्सपीरियंस है, and lift his fellow citizens, और जो अपने साथ वाले जो नागरिक हैं देश के, उनको ये समझाया है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाया है। In the last few centuries, पिछले कुछ शताब्दियों से, दशकों से, ईयर से नहीं, शताब्दियों से, the businessman has seeded the industrial revolution around the world. और उसी ने ये जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है ना, इसका बीजारोपण किया है, इसकी शुरुआत की है इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की, औद्योगिक औद्योगिक क्रांति की। चलिए अब देखते हैं इस पैसेज में क्या कहा है। ये कहा है कि बिजनेसमैन कौन है, accountable to the society, society को अकाउंटेबल है, गलत तो नहीं कह सकते, बट आगे और पढ़ते हैं सोसाइटी से बड़ी बात क्या कह रखी है। Lives luxurious and comfortable life, इसके बारे में नहीं कहा है, वो लग्जरियस लाइफ जीता है, इसका पैसेज का थीम थोड़ी है, बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा। Is the beneficiary of industrial revolution, beneficiary of revolution नहीं कह सकते, पायनियर ऑफ रिवॉल्यूशन कह सकते हैं। बेनिफिशियरी इनका फायदा उठाया है और पायनियर यानी इसने शुरुआत की है, तो मुझे लगता है सी तो गलत हो ही गया। Is capable of raising his standard of living, अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाने में केपेबल है, बिजनेसमैन जरूर केपेबल है, बट उसकी भी बात नहीं करी है उसने, उस पैसेज में ये नहीं कहा गया है, ये भी गलत है। आखिरी पढ़ लेते हैं, वो क्या कह रहा है, has contributed to the growth of civilization.
सभ्यता को ग्रो करने में अपना कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन दिया है, और वो दोस्तों इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अकाउंटेबल टू the society की बात से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसने सभ्यता को ग्रो करने में अपना पूर्ण पूर्ण योगदान दिया है। तो आपको थीम समझ आ गई, इस पूरे पैसेज की थीम क्या है वो ई में लिखी है। तो इसी तरीके से और कुछ पैसेजेस हमें देखने हैं। चलिए अगले पैसेज पे लिए चलता हूं दोस्तों। अगला पैसेज है पैसेज नंबर इलेवन। आराम से एक एक चीज को देखें और समझें ये पैसेज क्या कहना चाह रहा है। तो चलिए दोस्तों पैसेज को पढ़ते हैं। पैसेज में क्या लिखा है? Industrial exhibitions play a major role in country's economy. Industrial का जो एग्जीबिशन है, एग्जीबिशन यानी इंडस्ट्री कैसे प्रस्तुत होती है, कैसे अपने आप को प्रेजेंट करती है, ये एक कंट्री के इकोनॉमी का मेजर रोल प्ले करता है। सच एग्जीबिशन, इस तरह के जो एग्जीबिशंस होते हैं now regularly held in Delhi. और ये जो एग्जीबिशंस है, एग्जीबिशन का मतलब जो फेयर होते हैं, ट्रेड फेयर्स होते हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्रियल ट्रेड फेयर्स होते हैं, ये आजकल दिल्ली में बहुत लगते हैं। एनेबल, अनेबल नहीं, एनेबल यानी एबल करते हैं, क्या करते हैं? Us to measure the extent of our own less advanced industrial progress. ये मेजर हैं, मतलब ये देखिए, ये आपको इस तरह का सक्षमता देते हैं कि आप मेजर कर सकें कि किस हद तक आप स्वयं अपने less advance less advance industrial progress को, माइटी इंडस्ट्रियल पावर को, progress of countries like the U K, U S A and Russia, whose pavilions are the centers of the greatest attention and attraction. ये सिंपल सी बात कह रहा है कि आप अगर लेस एडवांस लोग भी हैं तो भी आप उन लोगों को बता सकते हैं जो माइटी इंडस्ट्रियल पावर वाले हैं। माइटी यानी पावरफुल, शक्तिशाली जो पावर वाले हैं, जो प्रोग्रेस ऑफ the countries हैं, यानी कि जो यू के, यू एस ए, रशिया वाले आते हैं, जिनके पेविलियन में जाके हम लोग वहां पे अपना प्रदर्शन करते हैं। तो अब देखते हैं इसके पीछे की क्या कहानी है, यानी इसका थीम क्या है। Industrial exhibition greatly tax the poor economy. जो इंडस्ट्रियल एग्जीबिशंस हैं पुअर इकोनॉमी में बहुत बड़ा टैक्स देता है। अब इसमें टैक्स की तो बात ही नहीं आई और पुअर इकोनॉमीज की भी बात नहीं आई। हमने जब पूरा पैसेज पढ़ा, क्या कहीं आपने पुअर इकोनॉमीज के बारे में पढ़ा, क्या टैक्सेशन के बारे में पढ़ा? नहीं, तो बिल्कुल रॉन्ग हो गया, ये एलिमिनेट हो गया। Are more useful for the developed countries like U S A whose products stand out superior to those of developing countries. बिल्कुल गलत जवाब। ये तो डेवलपिंग कंट्रीज के लिए बहुत अच्छा है, जिससे कि एग्जीबिशन यू के यू एस ए वाले लोग भी देख पाए उनके पेविलियन में, तो ये भी गलत हो गया। Are not of much use to the countries who are industrial backward, ये भी गलत है, उल्टी बात कर रहा है। जो इंडस्ट्रियली बैकवर्ड हैं उनके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये एग्जीबिशंस, वो अपना प्रदर्शन अच्छे से कर सकते हैं। ये तो लिखा हुआ है ना, देखिए the less advanced industrial progress. क्या ये बात समझ आ रही है? तीन तो बिल्कुल ही uh, गलत हो चुके हैं, निरस्त कर दिए जाते हैं। चौथा यानी फोर्थ एक बार पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है।
Boost up production qualitatively and quantitatively by analytical comparison of the country's products with those of the developed countries. Yes, दोस्तों उसी पेविलियन में यू के, यू एस ए, अमेरिका, रशिया के बहुत सारे हैं और उसी में आपके हैं, तो आपकी इकोनॉमी को बूस्ट कर सकता है, आपके इंडस्ट्री को बूस्ट कर सकता है। ये पूरा पैसेज इसी थीम को लेके चलता है। तो मेरा मानना है दोस्तों डी एकदम सही थीम है, बाकी तीनों तो बिल्कुल एब्सर्ड है। तो आपने इस तरीके से समझना है कि क्वेश्चन कैसे करना है। चलिए एक और पैसेज, पैसेज नंबर ट्वेल्व यहां पे, उसको भी हम पढ़ते हैं। ये कह रहा है सेटिस्फैक्शन विद को वर्कर्स, जो अपने साथ में काम करने वाले हैं, जिसे हम हिंदी में सहकर्मी कहते हैं, उनके साथ संतुष्टि होना, प्रमोशन अपॉर्चुनिटीज, प्रमोट करने की अपॉर्चुनिटीज की बात करना, the nature of work, कार्य कैसा है उसकी बात करना, and pay goes with high performance among those with strong growth needs. ये क्या कहना चाह रहा है देखिएगा, हम ये कहना चाह रहे हैं कि भाई को वर्कर्स का सेटिस्फैक्शन या प्रमोशन अपॉर्चुनिटीज जो है, वर्क यानी किस तरह का काम है और जो पे है, ये सारा कैसे जाता है with high performance among those with strong growth needs, जिनको स्ट्रॉन्ग ग्रोथ नीड्स हैं, जो ग्रोथ चाहता है, जो स्ट्रांगली चाहता है, पैशनेट होता है, महत्वाकांक्षी होता है, उनके साथ ये बात जाती है, उनके हाई परफॉर्मेंस पे ये काम होता है। Among those with weak growth needs, जिनकी वीक ग्रोथ नीड्स हैं, यानी वो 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 महत्वाकांक्षी ही नहीं है लोग, no such relationship is present, उनके बीच में तो रिलेशनशिप ही नहीं होती इस प्रकार की। And in fact satisfaction with promotion opportunities goes with low performance. Performance अगर लो करोगे तो सेटिस्फैक्शन हो जाएगा, यानी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ऐसा ये कहना चाह रहा है। पैसेज बेस्ट सपोर्ट किसको करता है, एक एक करके सारे पढ़ते हैं। पहला क्या कह रहा है दोस्तों, satisfaction is an inevitable organisational variable. दोस्तों ये इनएविटेबल का मतलब क्या होता है? इनएविटेबल का मतलब है होना ही होना है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता, किसी प्रकार का चेंज नहीं हो सकता, होके ही रहेगा, यानी कि वो सभी जगह सभी जगह होगा। लेकिन पैसेज में ये बहुत क्लियरली मेंशन्ड है कि आपके अंदर दो तरह के लोग एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, एक वो है जिनकी हाई ग्रोथ नीड है, एक जिनकी लो ग्रोथ नीड है। लो ग्रोथ नीड वालों को अलग तरह का सेटिस्फैक्शन है, उनको अलग तरह का है, तो इनएविटेबल तो नहीं है, अलग अलग है, यानी कि पहला वाला तो सेटिस्फाई नहीं करता है। दूसरा कह रहा है job satisfaction and performance are directly closely related. Job satisfaction and performance are directly related नहीं, जिनकी हाई ग्रोथ नीड होगी उनको ज्यादा जॉब सेटिस्फैक्शन होगा, आ, नहीं, जिनको जॉब सेटिस्फैक्शन हो जाएगा वो परफॉर्मेंस अच्छा दे ही देगा, जिनका जॉब सेटिस्फैक्शन कम होगा और वो और बेहतर चीज चाहेगा, वो अपने परफॉर्मेंस को और इंप्रूव करना चाहेगा, तो ये बिल्कुल गलत है।
तीसरा कह रहा है relationship between job satisfaction and performance is moderated by growth need. Yes, ये बिल्कुल सही है, जैसी ग्रोथ नीड होगी वैसा हमारा जॉब सेटिस्फैक्शन होगा और वैसा ही परफॉर्मेंस होगा। तो ये बात कह सकते हैं हम जॉब सेटिस्फैक्शन को परफॉर्मेंस से तो उल्टा प्रोपोर्शनेट हो गया, लेकिन ये जो है बिल्कुल सही कह रहा है, ग्रोथ नीड से मॉडरेट किया जा सकता है हमारी जॉब सेटिस्फैक्शन को और परफॉर्मेंस को। चौथा कह रहा है every organisation has few employees having weak growth need. Few employees है कि ज्यादा है ये नहीं कह सकते, होते हैं ये पक्की बात है, यानी ये बात तो सही है लेकिन हमारी थीम ये नहीं है। बात समझना, जो डी में लिखा है ना वो बात तो सही है कि वीक ग्रोथ नीड वाले भी लोग होंगे, लेकिन इस पूरे पैसेज की थीम ये नहीं है ना, तो ये नहीं कह सकते। और fourth, high performance is essential for organisational effectiveness. Organisational effectiveness की बात नहीं हो रही है, इंडिविजुअल के इफेक्टिवनेस की बात हो रही है, यानी ये भी नहीं सेटिस्फाई करेगा। सो कुल मिला के जो सी में लिखा है परफेक्टली ऑल राइट है, हमारे पैसेज से मैच कर रहा है, यही हमारा आंसर भी होगा। आगे लिए चलते हैं दोस्तों, एक और पैसेज को करते हैं, एक और चीज को समझते हैं। सीधा लिए चलते हैं दोस्तों थर्टीन फोर्टीन नंबर पैसेज पे, आराम से इन questions को देखिए ये क्या कहने चाह रहे हैं। तो चलिए दोस्तों थर्टीन नंबर पैसेज क्या पढ़ रहा है वो पढ़ लेते हैं हम लोग। ये कह रहा है the attainment of individual and organisational goals is mutually interdependent and linked by common denominator. क्या मतलब है समझते हैं। Attainment of individual and organisational goals, स्वयं का गोल यानी इंडिविजुअल इंसान का गोल, ऑर्गेनाइजेशनल गोल, ऑर्गेनाइजेशन का कंप्लीट जो गोल है ना, ये अटेनमेंट वो प्राप्त कैसे होगा, म्यूचुअली इंटरडिपेंडेंट, वो एक दूसरे पर म्यूचुअली डिपेंडेंट है, and linked by a common denominator, और उनके बीच में कॉमन बात भी है, वो क्या है, एम्प्लॉय वर्क मोटिवेशन, एम्प्लॉय के वर्क का मोटिवेशन, किस तरीके से एम्प्लॉय जो कार्य कर रहा है उसको मोटिवेशन मिलता रहे या मोटिवेट आप करते रहें, उस बात पे आपका individual goal and organisational goal depend करता है। आगे क्या कह रहा है दोस्तों, ऑर्गेनाइजेशनल मेंबर्स are motivated, जो ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स हैं वो मोटिवेटेड होते हैं to satisfy their personal goals, उनके जो पर्सनल गोल है उनको सेटिस्फाई करने के लिए, and they contribute their efforts to the attainment of organisational objectives as a means of achieving these personal goals. Simple बात है बॉस, हर आदमी एक एक करके अपने पर्सनल गोल्स को अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में काम करेगा तो ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन ही अपने आप में अच्छा हो जाएगा, सभी मिलकर एक अच्छे से ऑर्गेनाइजेशनल गोल को प्राप्त करेंगे। कुल मिला के थीम ये है। अब थीम के ऊपर क्वेश्चन जो देखते हैं कि हमारी मोटा मोटा थीम क्या निकल के आती है।
ये कहना चाह रहा है कि मोटिवेशन क्या करता है, मोटिवेशन क्या करेगा। Motivation encourages an individual to give priority to the personal goals over organizational goals. ये एनकरेज करता है कि इंडिविजुअल जो है वो अपने गोल्स को ज्यादा प्रायोरिटी दे दे, तो अपने गोल्स की प्रायोरिटी पे अपने आप ही हो जाएगा। यानी थीम के बहुत नजदीक चल रहे हैं हम, यानी ए तो हो ही सकता है, क्यों हमने तो यही कहा था पर्सनल गोल अचीव करोगे ऑर्गेनाइजेशनल अपने आप हो जाएगा। बाकी वाले देख लेते हैं। Is crucial for the survival of an individual and organization. ये क्रूशियल है सर्वाइवल के लिए, सर्वाइवल की बात नहीं की है दोस्तों, अटेनमेंट ऑफ गोल्स की बात की है। गोल्स कैसे अटेन की जाए, अटेन मतलब अचीव किए जाएं, गोल प्राप्त करने की बात की है, सर्वाइवल की बिल्कुल नहीं कही है, तो ये तो गलत हो जाएगा। Motivation is the product of an individual physical and mental energy. Physical और मेंटल एनर्जी का प्रोडक्ट निकल के आता है मोटिवेशन। कहां से ये वेग बात आई, बिल्कुल अलग से हटके, कोई कनेक्शन नहीं है हमारे पैसेज से, तो बिल्कुल डिस्कार्ड कर दीजिए इसे। डी कह रहा है is the external force which induces an individual to contribute his efforts. ये एक ऐसा एक्सटर्नल फोर्स है, बाहर से लगने वाला फोर्स है, जो इंड्यूस करता है इंडिविजुअल को कि वो कंट्रीब्यूट करे अपने एफर्ट्स को, अपने एफर्ट्स लगाना शुरू करे। तो दोस्तों जो डी बात कह रहा है ना, ये और ज्यादा नजदीक आ रही है, मतलब मुझे लग रहा है ए तो फिर भी एक्चुअली कोई कंपैरिजन कर रहा है ऑर्गेनाइजेशनल गोल और पर्सनल गोल्स के बीच में, लेकिन डी तो बहुत क्लियर बात कह रहा है कि मोटिवेशनल एक ऐसा मोटिवेशन जो है एक एक्सटर्नल फोर्स है जो इंड्यूस करेगा एक इंडिविजुअल को कि वो अपने एफर्ट लगाए। तो दोस्तों यही तो मोटिवेशन है और यही तो पैसेज कह रहा है, तो सबसे नजदीक अगर कोई आंसर है तो वो डी फॉर दिल्ली है। और आखिरी कह रहा है makes organisation and society inseparable. Society की बात ही नहीं करी है तो उसको हम छोड़ देते हैं। तो कुल मिला के D is the final answer जो हमारा आंसर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। फोर्टीन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, आराम से पढ़िएगा। The consumption of harmful drugs by people can be prevented not only by banning their sale in the market but also by instructing users about their dangerous effects which they must understand for their safety. क्या कह रहा है सारा, समझिएगा। जो हार्मफुल ड्रग्स का कंजम्पशन है, जो आदमी लेता है, बाय the people, लोग जो ले रहे हैं, can be prevented, वो रोका जा सकता है न केवल इन से इन मार्केट में इनकी सेल को बैन करके, बट ऑल्सो और साथ ही साथ बाय इंस्ट्रक्टिंग यूजर्स, यूजर्स को इस बात का इंस्ट्रक्शन देके अबाउट their dangerous effect, कि उनके क्या डेंजरस इफेक्ट्स हैं, क्या बुरे प्रभाव, खतरनाक प्रभाव पड़ रहे हैं, which they must understand for their safety, जो उनको अपने सेफ्टी के लिए अंडरस्टैंड करने चाहिए, समझने चाहिए। चलिए आगे क्या कह रहे हैं, ऑल्सो the drug addicts, और जो ये ड्रग एडिक्ट्स हैं, मे बी प्रोवाइडेड, उनको दिया जाना चाहिए विद प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटीज, और उनको एक मेडिकल फैसिलिटीज भी देनी चाहिए फॉर their rehabilitation, जिससे कि वो पुनर्वास कर सके, वो पुनः ठीक हो सके। This will help in scaling down the use of drug, और इससे सबसे क्या होगा, ड्रग के यूज की अपने आप कमी हो जाएगी। बड़ा अच्छा पैसेज है ये। अब आपको देखना है कि इसका पैसेज का थीम क्या है। कंजम्पशन ऑफ हार्मफुल ड्रग्स, जो ड्रग्स का हार्मफुल कंजम्पशन है, are on increase in the society, ये सोसाइटी में बढ़ते हुए चरण पे है। पैसेज इसके बारे में बात नहीं कर रहा, हो सकता है ये बात सही हो, लेकिन पैसेज का थीम ये नहीं है। Can always be reduce, को हमेशा रिड्यूस किया जा सकता है। Are due to lack of medical facilities, medical facilities कम है इसलिए हो रहा है। Can be eliminated with the help of banning their sale, उसको एलिमिनेट किया जा सकता है बाय बैनिंग their cell, उनकी सेल को रोक के। May be channelized through proper system, इसका प्रॉपर सिस्टम बना के चैनलाइज किया जा सकता है। अब देखिएगा, कंजम्पशन को चैनलाइज करने की तो बात नहीं करेंगे, कंजम्पशन को चैनलाइज करो गलत, तो ई तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। Due to lack of medical facility ये भी गलत हो जाएगा, और ए तो गलत है। बी और डी को हमें देखना है कि कैसे इस पैसेज की थीम को पढ़ें। तो दोस्तों ये दोनों बातें तो आ रही है, एलिमिनेट कर सकते हैं। देखिएगा, can be prevented not only by banning their sale in the market but instructing users, ऐसा करके। Also the drug addicts may be provided with this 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 will help in scaling down the use of drugs. Scaling down हो सकती है ड्रग्स की कमी and can always be reduce. दोस्तों एक्चुअली में जो इस पूरे की थीम है ना, वो ये बी लाइन कह रहा है कि इसको कम किया जा सकता है, इसको कम सेल बैन करके किया जा सकता है, इंस्ट्रक्टिंग यूजर्स को कि इंस्ट्रक्ट करके किया जा सकता है, और लास्ट में ये भी, यानी कुल मिला के इसका आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा। ये हमें ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। दोस्तों अब जो क्वेश्चंस हमारे सामने है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है और सिक्सटीन है, दोनों को एक एक करके समझेंगे हम। फिफ्टीन कह रहा है the future of women in India is quite bright. India के अंदर जो विमेन का फ्यूचर है, मतलब जो जो लेडीज का फ्यूचर है, जो औरत का फ्यूचर है, जो नारी का फ्यूचर है, is quite bright, बहुत ही चमकदार, चमकीला, ब्राइट है। एंड let us hope, और ऐसी होप करते हैं that they will justify their abilities by rising to the occasion, और वो इस बात को जस्टिफाई भी करेंगे जब जैसा अवसर आएगा उसमें वो खड़े होके दिखाएंगे, वो अपना परफॉर्मेंस करके दिखाएंगे। कौन? यहां पे विमेन की बात हो रही है। नेपोलियन वाज राइट, नेपोलियन एकदम सही था, नेपोलियन बोनापार्टे की बात हो रही है।
When he declared that, उसने डिक्लेयर किया इस बात को, by educating the women we can educate the whole nation. अगर हम एक विमेन को एजुकेट करते हैं, हम एक विमेन को पढ़ाते हैं, साक्षर बनाते हैं, हम पूरे देश को साक्षर बना सकते हैं। Because a country can never rise, हम एक कंट्री के रूप में राइज कर ही नहीं सकते, बढ़ ही नहीं सकते without the contribution of fifty percent of their population. उनकी जो आधी पॉपुलेशन है उनके बिना राइज करोगे कैसे? सो, कुल मिला के यहां पे विमेन एजुकेशन की बात हो रही है, विमेन एम्पावरमेंट को लेके थोड़ी बहुत बात हो रही है, और कुल मिला के नारी जो है पुरुष के बराबर है, इसकी बात हो रही है। चलिए देखते हैं पैसेज क्या कह रहा है, उसका थीम क्या है। India is striving hard for emancipation of women. Bharat बहुत मुश्किलों से मेहनत कर रहा है कि इमेंसिपेशन, मोक्ष गमन हो जाए, लिबरलाइजेशन हो जाए, विमेन फ्री हो जाए। ऐसा बहुत हार्डशिप की बात नहीं करी है, पैसेज के रिलेट तो नहीं कर रहा है भैया, छोड़ देते हैं इसे। All women should be well educated, सभी विमेन को वेल एजुकेटेड होना चाहिए, बिल्कुल थीम से मैच कर रहा है। बाकी वाले ऑप्शन पढ़ते हैं। A nation can progress only when women are given equal rights and opportunities as men. जितनी आदमी को अपॉर्चुनिटी और राइट्स दी जा रही हैं उतनी ही औरत को दी जाए, ऐसा ये स्टेटमेंट कह रहा है। Women ought to be imparted full freedom to prove their worth and contribute to the progress of nation. औरत को पूरा फ्रीडम देना चाहिए जिससे कि वो अपनी वर्थ को प्रूव कर सकें, कंट्रीब्यूट कर सकें, अपना योगदान दे सकें भारत के यानी किसी देश के प्रोग्रेस में। बात बहुत सही कह रहा है डी, उनको मिलना चाहिए। पैसेज में इसका जिक्र कहां है? पैसेज में तो कुछ कहा ही नहीं उसने, उसने तो एजुकेशन की बात की है और कहा है कि भैया वो अपने समय आने पर एबिलिटीज को प्रूव करेंगी। तो अब हमें देखना है कि बी और सी इन दोनों में से कौन सा हमारे आंसर में आएगा। यहां पे ये ध्यान रखना है दोस्तों कि ये जो दोनों ऑप्शन दे रखे हैं, all women should be well educated and a nation can progress only when women are given, तो दोस्तों यहां पे उनके राइट्स और अपॉर्चुनिटीज के मैन के बराबरी की बात नहीं हो रही है। तो अगर थीम की बात करेंगे तो इसका आंसर बी फॉर बॉम्बे आएगा, जो कि बेस्ट आंसर है। पैसेज इसी बात को सपोर्ट कर रहा है, यही इसका फाइनल आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या दे रखा है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पढ़ते हैं। चलिए, the school has always been the most important means of transferring the wealth of tradition from one generation to the next. ये सिंपल सी बात कह रहा है कि स्कूल जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट एक साधन है ट्रांसफर करने का वेल्थ ऑफ ट्रेडिशन। ट्रेडिशन यानी जो जो परंपरागत चीजें हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह देना, एक एक एक, एक बच्चे को पास करने का सबसे बड़ा जरिया कौन सा है दोस्तों? स्कूल है।
This applies today in an even higher degree than in former times for, ये अप्लाई होगा आज भी even higher degree than in former times. पहले जितना होता था ना, फॉर्मर यानी पहले, पुराने समय में जितना होता था उससे भी और ज्यादा हायर तरीके से आज फॉलो होगा। Through the modern development of economy, economy के मॉडर्न डेवलपमेंट से the family as bearer of tradition and education has become weakened. अब हुआ क्या है देखिएगा, ये आज भी ऐसा होगा जब higher degree than in former times, पहले से भी, through the modern development of the economy, economy के मॉडर्न डेवलपमेंट से the family as bearer of the tradition, family जो है वो एक ट्रेडिशन की बियरर है, बियरर मतलब धारक है, ट्रेडिशन की ग्राह्य है, उसने ट्रेडिशन को होल्ड करके रखा है। The education has become weakened, और एजुकेशन जो है वो वीकेंड हो गई है, ऐसा ये स्टेटमेंट कह रहा है। अब इसके पीछे का क्या थीम है वो देखते हैं हम लोग। For transferring the wealth of tradition from one generation to the next, अगर हमें इसको आगे तक पहुंचाना है, एक जनरेशन से अगली जनरेशन, एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी तक पहुंचाना है, there are means other than the school, school के अलावा भी मींस हैं। School has always been a means, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। Several different sources must be tried, अलग अलग विभिन्न सोर्सेस ट्राई करने चाहिए, ऐसा पैसेज नहीं कह रहा। Economic development plays a crucial role, economic development जो है वो एक क्रूशियल रोल प्ले करता है, शायद ये बात आ सकती है। आगे देखते हैं। Modern technology must be put to use, अब टेक्नोलॉजी, पूरे पैसेज में कहीं टेक्नोलॉजी की बात ही नहीं है तो राइट कैसे करेंगे आप, एलिमिनेट कर दीजिए। Family as ever is the most potent means, family हमेशा की तरह मोस्ट पोटेंट मीन है। हमारे पास सी और डी की बात करते हैं दोस्तों, यहां ये कहना चाह रहा है through the development of economy the family as bearer of tradition and education has become weakened. तो इस पैसेज को और डीपली समझने की जरूरत है। क्या कह रहा है ये? सी में कह रहा है इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है क्रूशियल रोल प्ले करता है और फैमिली जो है हमेशा की तरह मोस्ट पोटेंट मींस है। मोस्ट पोटेंट मींस का मतलब सबसे शक्तिशाली जरिया अगर कोई है तो वो फैमिली है। अब दोनों को समझते हैं क्या कहना चाह रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। यहां इस पैसेज में स्टार्टिंग में कहा है कि स्कूल जो है हमेशा से इंपॉर्टेंट रही है कि आपकी वेल्थ ऑफ ट्रेडिशन को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ले जाने के लिए, और आज भी ऐसा रहा है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया है, modern development of economy, family जो है ट्रेडिशन और एजुकेशन की बेयरर रहती थी वो वीकन हुई है, एजुकेशन वीकन नहीं हुआ है। फैमिली जो पहले बेयरर कहलाती थी वो वीकन हुई है, यानी फैमिली इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती जितना ये मॉडर्न इकोनॉमिक डेवलपमेंट ने कर दिया। जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ फैमिली उतना इंपॉर्टेंस नहीं रह गई, लेकिन स्कूल हमेशा से रही है। यानी इसका आंसर सी फॉर कैट हो जाएगा कि economic development plays a crucial role, definitely crucial role play करता है। जैसे जैसे चीजें बदल गई वैसे वैसे चीजें बदल गई। तो यहां पे समाप्त होता है दोस्तों ये पूरा वीडियो जहां पे आपने थीम डिटेक्शन को देखा।
मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो मैं कहना चाहूंगा वो यही है कि आपको अपने ऑप्शंस चेक करने चाहिए कि जो चार या पांच ऑप्शन दे रखे हैं एलिमिनेट करिए, जो काम के नहीं है उन्हें एलिमिनेट करते चले जाइए, फटाफट से आंसर आपका मिलता चला जाएगा। और यहां पे समाप्त होता है आज का वीडियो। अगले वीडियो में हम मिलेंगे दोस्तों अगले चैप्टर में, और उस चैप्टर में ये ये लॉजिकल डिडक्शन का आखिरी चैप्टर होगा, इसके बाद नॉन वर्बल स्टार्ट कर देंगे। तो आप बने रहिए आपके चैनल के साथ। अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and take care.